हेलो स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर CMA course के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाइए। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं CMA course के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं। आप इसको पूरा एंड तक देखना, आपको बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। CMA यानी कि कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ये एक प्रोफेशनल डिग्री है। जैसे प्रोफेशनल डिग्री और बताऊं, जैसे CA chartered accountant, CS company secretary, तो ये प्रोफेशनल डिग्री से। तो ऐसे कैसे एक CMA भी था, है ना, जिसका नाम है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट था, मतलब है भी अभी, लेकिन इसके नाम कई बार चेंज हुए हैं। कई थोड़े टाइम पहले इसको CWA बोला जाता था, यानी कि कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट। फिर कुछ टाइम इसको CA भी बोला गया। CA का मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं, वो अलग है, उसको ICAI कराता है, institute of chartered accountant of India, वो CA करवाता है, ठीक है। लेकिन यहां पर CA का मतलब था कॉस्ट अकाउंटेंट, कॉस्ट अकाउंटेंट, ठीक है। और जो ये कोर्स है ये सब एक ही है, चाहे इसको CMA बोलो, CAW बोलो या CA बोलो। CA मतलब वो चार्टर्ड अकाउंटेंट वाला CA नहीं, कॉस्ट अकाउंटेंट वाला CA। और इन Syllabus को कराता है आपका इंडिया के अंदर इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है ICMA, यानी कि institute of cost and management accountant. अभी मैं इसकी वेबसाइट पे ले जाऊंगा, आपको बताऊंगा डिटेल में, ठीक है। और ये जो इंस्टीट्यूट है इसको कॉस्ट अकाउंटेंसी इंस्टीट्यूट भी बोलते हैं, cost and management account accountant institute भी बोलते हैं इसको। और ये ही इस कोर्स को पूरा अच्छे से करवाता है। सबसे पहले मैं आपको एक फ्लो चार्ट जो इनकी वेबसाइट से मैंने डाउनलोड किया है, उस फ्लो चार्ट से मैं आपको बताता हूं कि इस कोर्स के अंदर आप एनरोल कैसे कर सकते हैं और इसका पूरा प्रोसेस क्या है। उसके बाद में मैं जो है आपको इस Syllabus के अंदर इसके क्या क्या टॉपिक्स होते हैं, क्या क्या सब्जेक्ट्स होते हैं, वो भी बताऊंगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर इस कोर्स के अंदर तीन लेवल होते हैं, जैसे कि CA के अंदर होते हैं, CS के अंदर होता है, ऐसे कहते ऐसे कैसे CMA के अंदर भी तीन लेवल होते हैं। फर्स्ट लेवल होता है फाउंडेशन का, सबसे पहले आपको फाउंडेशन क्लियर करना पड़ता है। सेकंड लेवल होता है फिर इसके अंदर आपका इंटर का, और थर्ड लेवल होता है आपके फाइनल। तो चाहे आप CA करो, CS करो, CMA करो, तीनों में लेवल यही होते हैं। जो फाउंडेशन लेवल होता है उसमें कुछ चार सब्जेक्ट होते हैं, फिर इंटर लेवल जो होता है उसमें दो ग्रुप होते हैं, एक एक ग्रुप में चार चार सब्जेक्ट होते हैं, चार या तीन ऐसे कुछ सब्जेक्ट होते हैं। फाइनल में भी दो ग्रुप होते हैं और उन दोनों ग्रुप के अंदर फिर चार चार या तीन तीन सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, ओके। तो ये सब में सेम ही रहता है। अब हम बात करते हैं CMA के बारे में, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट के बारे में, और इसका मैं आपको जैसा बोला फ्लो चार्ट मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। ये है इसका वेबसाइट, नहीं फ्लो चार्ट पे चलते हैं, ये फ्लो चार्ट दे रखा है। अगर आप चाहेंगे तो इसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख दे दूंगा, आप अच्छे से डाउनलोड करके इसको खुद अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है।
इस फ्लो चार्ट के अंदर ये बताया गया है कि जो CMA course है उसमें कौन अप्लाई कर सकता है, क्या प्रोसीजर है उसका, उसकी डिटेल्स दी गई है। तो सबसे पहले देखिए, इस कोर्स में सबसे पहले क्या लेना होता है, एडमिशन। एडमिशन लेने के दो तरीके हैं, दो रूट बोल सकते हैं। एक तो क्या है, फाउंडेशन कोर्स का रूट है, और एक क्या है, डायरेक्ट एंट्री रूट है। यानी कि दो चीजें हैं, एक तो आप फाउंडेशन दीजिए, मैंने तीन लेवल बताया ना, foundation level, inter level, final level. तो एक है आप फाउंडेशन दीजिए, फाउंडेशन क्लियर करने के बाद आप इंटर देंगे, और इंटर क्लियर करने के बाद आप फाइनल देंगे, और फाइनल क्लियर करते ही आपको डिग्री मिल जाएगी। एक तो ये रूट है। एक और रूट है जिसमें आपको फाउंडेशन देने की जरूरत ही नहीं है, आप सीधा इंटर दे सकते हैं, सीधा इंटर, फाउंडेशन देने की जरूरत ही नहीं है। तो वो कौन सा रूट है? तो वो रूट है, उसको बोलते हैं direct entry route to intermediate course, यानी कि इंटर के अंदर। ये कौन डायरेक्ट एंटर कर सकता है? ऐसा कौन है जिसको फाउंडेशन देने की जरूरत नहीं है? ऐसा कौन सा स्टूडेंट है? वो स्टूडेंट जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है, जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है, यानी कि जैसे कि आप कॉमर्स वाले हैं तो आपने बीकॉम कंप्लीट कर ली है, तो फिर आप डायरेक्ट इंटर कर सकते हैं, आपको CMA के अंदर फाउंडेशन करने की जरूरत नहीं है। ओके, ठीक है। या फिर आप क्वालिफाइड है कैट लेवल फर्स्ट के, तो भी आप डायरेक्ट सीए या सीए इंटर आपने कर रखी है तो भी आप डायरेक्ट CMA के अंदर इंटर दे सकते हैं, आपको फाउंडेशन देने की जरूरत नहीं है। तो आप ग्रेजुएशन है, कैट लेवल आपने क्लियर कर रखा है या फिर सीए इंटर क्लियर कर रखा है, तो आप डायरेक्ट जो है CMA के अंदर cost and management accountant course के अंदर जो है आप सीधा इंटर, इंटरमीडिएट यानी कि इंटर कर सकते हैं, उसके एग्जाम के लिए आप अपीयर हो जाते हैं, आपको जो है फाउंडेशन देने की जरूरत नहीं है। लेकिन कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने अभी तक बीकॉम कंप्लीट नहीं करी है, कैट लेवल का कंप्लीट नहीं करा है, सीए इंटर तक नहीं पहुंचा है, यानी कि उसने अभी तक ओनली टेंथ या ट्वेल्थ पास करी है, तो उस स्टूडेंट को जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट है उसको फाउंडेशन कोर्स देना पड़ेगा। तो आपको क्या देना चाहिए, किस रूट से जाना चाहिए? अगर आप अभी टेंथ, इलेवेंथ या ट्वेल्थ में हैं तो, तो आपको इसके बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि बीकॉम में आपके तीन साल खराब हो जाएंगे और तीन साल में तो आप सीधा इंटर भी क्लियर करके फाइनल तक पहुंच जाएंगे। ओके, लेकिन अगर आप बीकॉम फाइनल ईयर के अंदर है या सेकंड ईयर के अंदर है तो फिर आपने पहले तो दिया नहीं, तो अब आप डायरेक्ट रूट में जा सकते हैं, फाउंडेशन देने की जरूरत नहीं है। ओके, तो अगर आप क्लास इलेवेंथ में पास हो जाते हैं तो आप CMA फाउंडेशन के लिए जो एलिजिबल हो जाते हैं, लेकिन आप एग्जाम तभी दे पाएंगे जब आप ट्वेल्थ क्लियर कर लेंगे। जब ट्वेल्थ क्लास क्लियर कर लेंगे फिर आप फाउंडेशन एग्जाम के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। लेकिन रजिस्ट्रेशन आप टेंथ के बाद करा सकते हैं, इलेवेंथ में भी करा सकते हैं, लेकिन एग्जाम आप ट्वेल्थ के बाद में ही दे सकते हैं। ओके जी, आगे चलते हैं थोड़ा सा।
फिर क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। जैसे आपका सीए फाउंडेशन एग्जाम क्लियर हो जाता है, अगर क्लियर नहीं होगा तो आगे आप नहीं जा पाएंगे, फ्लो चार्ट है ये। हाँ, मान लेते हैं आपने सीए फाउंडेशन एग्जाम क्लियर कर लिया तो फिर आप रजिस्टर्ड करेंगे इंटरमीडिएट कोर्स के लिए। और अगर आप डायरेक्ट रूट से आ रहे हो तो, तो फाउंडेशन की जरूरत ही नहीं है। देखो आप सीधा डायरेक्ट इंटरमीडिएट में आ गए, इंटर में आ गए आप, ठीक है, ओके। अब आपको यहां पर क्या होती है, सबसे पहले ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, एसएपी लर्निंग हब। इसमें आपकी साठ, चालीस, बीस, बीस घंटे की, एक सौ चालीस घंटे की एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है टोटल, ठीक है। ये ट्रेनिंग, ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको कंप्लीट करना पड़ता है। जैसे आप ये ट्रेनिंग प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हैं, पहले तो आपको इंटर के लिए रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, फिर ये ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। ट्रेनिंग लेने के बाद में कहां से लेनी है वो इंस्टीट्यूट सब आपको बताता है। उसके बाद में आप एलिजिबल हो जाते हैं इंटर के बोथ ग्रुप, दो ग्रुप होते हैं इसके, दोनों ग्रुप या कोई एक रिमेनिंग ग्रुप रहा हुआ है तो उसके लिए आप क्वालिफाई कर जाते हैं और आप इंटर के एग्जाम दे सकते हैं। जैसे आपका इंटर का एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आप फाइनल कोर्स के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। तो लेवल तीन है, सीए फाउंडेशन क्लियर हो कर, सॉरी CMA फाउंडेशन क्लियर करने के बाद में आपकी ट्रेनिंग होगी और ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद में आपके सीए इंटर के एग्जाम होंगे, CMA इंटर के एग्जाम होंगे और CMA इंटर के एग्जाम कंप्लीट करने के बाद में आपके फाइनल के लिए आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद में सात दिन की एक और पंद्रह मिनट की एक, पंद्रह महीने की एक, यानी कि तीन साल की एक ट्रेनिंग चलेगी आपकी। उस ट्रेनिंग के कंप्लीट होने के बाद में आप फाइनल के एग्जाम दे पाएंगे और फिर आप अगर वहां पर फाइनल एग्जाम क्लियर कर लेते हैं तो फिर आपको जो है प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटी भी मिलती है और आपको डिग्री तो मिलेगी ही CMA की। तो तीन लेवल हैं, आप कहाँ हैं, ट्वेल्थ में है, इलेवेंथ में है, तो आपको तीनों लेवल पे जाना चाहिए। पहले सी, CMA फाउंडेशन कोर्स, आपको CMA फाउंडेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, उसके बाद उसके एग्जाम क्लियर करने के बाद में आप सीए, CMA इंटर के लिए आप क्वालिफाई हो जाएंगे, उसका रजिस्ट्रेशन करा दीजिए, फिर ट्रेनिंग होगी, फिर आप उसके एग्जाम दे पाएंगे। वो भी क्लियर करने के बाद में जो है आप आते हैं सी, CMA फाइनल के अंदर। फाइनल का आप रजिस्ट्रेशन करवा दीजिए, वहां पर आपकी दो ट्रेनिंग होगी, एक ट्रेनिंग होगी आपकी सात दिन की, एक ट्रेनिंग होगी आपकी पंद्रह महीने की, यानी कि तीन साल की, और <clears throat> पंद्रह महीने या तीन साल दोनों में फिफ्टीन मंथ मैंडेटरी है, लेकिन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग तीन साल की आपकी होती है। पंद्रह मंथ तो आपको करनी ही है, वो है इसे ना, वरना आप देखेंगे सर तीन साल में तो बहुत महीने हो जाते हैं, नहीं, वो पंद्रह महीने की मैंडेटरी ट्रेनिंग है, ठीक है। वो क्लियर करने के बाद में आप एग्जाम दे पाते हैं। पंद्रह महीने की ट्रेनिंग देने के बाद में आप एग्जाम दे पाएंगे, और एग्जाम किसके, फाइनल के, और फाइनल के एग्जाम जैसे क्लियर कर लेंगे आपको प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलती है और आपको डिग्री भी मिलती है, ओके, और सैलरी इसकी अच्छी खासी होती है, ठीक। अब आते हैं थोड़ा सा सब्जेक्ट्स के ऊपर कि इसके अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं जो हमको प्रिपेयर करने होते हैं अगर हम फाउंडेशन से जाते हैं तो। तो फाउंडेशन से आप अगर करते हैं तो इसमें चार पेपर हैं, ये आपके सामने है, देखो ये रहे paper first, second, third, fourth. First paper जो है आपका business law and business communication का है। सेकंड पेपर जो है आपके अकाउंट्स का है जिसमें फाइनेंशियल एंड कॉस्ट अकाउंटिंग होती है। थर्ड पेपर जो है आपका वो बिजनेस मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स का है, और फोर्थ पेपर जो है आपके बिजनेस इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट का। ये चार पेपर आपको फाउंडेशन में अच्छे से तैयार करने होते हैं। टोटल 400 मार्क्स का होता है ये, 50% पासिंग मार्क्स होते हैं, ठीक है, ओके।
फिर आता है, आप ये जब क्लियर कर लेते हैं तो इंटरमीडिएट के लिए आप जो है रजिस्ट्रेशन करवाते हैं और उसमें फिर आपके दो ग्रुप होते हैं। चाहे तो दोनों ग्रुप आप एक साथ एग्जाम दे सकते हैं, अगर आप एक साथ नहीं देना चाहते तो एक एक ग्रुप करके भी दे सकते हैं। ग्रुप फर्स्ट में टोटल आपके चार सब्जेक्ट होते हैं और ग्रुप सेकंड के अंदर भी टोटल आपके चार सब्जेक्ट होते हैं। इसमें आपका बिजनेस लॉ एंड एथिक्स होता है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग होता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेशन यानी कि इनकम टैक्स और जीएसटी होता है, कॉस्ट अकाउंट अकाउंटिंग होती है डिटेल के अंदर फुल। और सेकंड ग्रुप के अंदर आपका मैनेजमेंट और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट होता है, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग होती है, ऑडिटिंग होती है आपकी, ठीक है, और financial management and business data analysis होता है और मैनेजमेंट अकाउंटिंग भी होती है। इन जो ये सब्जेक्ट मैंने बताया इससे रिलेटेड बहुत सारे लेक्चर हमने इसी यूट्यूब चैनल पर भी कॉम के लिए डाल रखे हैं, लेकिन वो Syllabus तो सेम ही रहता है, ठीक है। ओके जी, <clears throat> ये बुक्स वगैरह आपको भेजते हैं। फिर फाइनल के अंदर आपके दो ग्रुप और होते हैं, उसके अंदर भी देखिए चार सब्जेक्ट यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, चार तीन यहाँ दिख रहे हैं, तो टोटल सात सब्जेक्ट होते हैं आपके। और उसके अलावा इफेक्ट इलेक्टिव पेपर आपको इन तीन के अलावा फोर्थ पेपर जो है वो आपको इलेक्टिव चूज करना होता है, उसमें आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, तीनों में से कोई एक आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। तो चार यहाँ, चार यहाँ, टोटल आठ सब्जेक्ट आपके फाइनल में भी होते हैं। फाइनल में दोनों ग्रुप आप एक साथ दे सकते हैं या फिर एक एक करके भी दे सकते हैं। दोनों ग्रुप एक साथ देते हैं और मान लेते हैं आप फर्स्ट ग्रुप यानी कि इन चार सब्जेक्ट में क्लियर हो गए तो सेकंड आप वापस बाद में दे सकते हैं। इस तरीके से इसमें चलता है। CMA course के फीस की बात करें अगर तो तीनों लेवल पे अलग अलग फीस होती है। टोटल आपके फिफ्टी थ्री थाउजेंड लगते हैं, लेकिन एक साथ आपको फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ पे नहीं करने हैं। फाउंडेशन के जब आप पे, पे करेंगे तो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे आपके रजिस्ट्रेशन फीस के। Examination फीस के अलग होते हैं पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये के आसपास। और उसके अलावा जब इंटर में आएंगे तब आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो आपके ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ लगते हैं, और जब आप फाइनल में आएंगे तब आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो आपके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लगते हैं। मैं बहुत सारे पीडीएफ्स, वेबसाइट जो CMA की वेबसाइट है और पीडीएफ जो है इन जो मैंने यहाँ पर बताए हैं, और भी जो Syllabus वगैरह है और भी जो फुल डिटेल है उनके सबके पीडीएफ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक डाल दूंगा। आप जाके डाउनलोड करें, खुद देखें, खुद समझे और फिर उसके बाद डिसीजन ले कि आपको इस कोर्स के अंदर जाना चाहिए या नहीं। ओके, और कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय एंड thank you.